शुभ प्रभात बच्चों, द्वितीय श्रेणी, आज हम Varn Vichar पढ़ने जा रहे हैं। वर्ण का मतलब होता है बेटा अक्षर। हम जो कुछ भी बोलते हैं उसमें कई ध्वनियाँ होती हैं, जैसे इधर आओ। बच्चों, ध्वनियों का मतलब होता है आवाज़ें। हर ध्वनि को लिखने के लिए एक निश्चित चिन्ह होता है। ध्वनियों के ये निश्चित चिन्ह ही वर्ण या अक्षर कहलाते हैं। ये जो चिन्ह होते हैं जैसे क, ख, ग, घ, ड़, अ, आ, इ, ई, ये हमारे निश्चित चिन्ह होते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। वर्ण के टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण होता है अक्षर, इसके कभी भी टुकड़े नहीं किए जा सकते, जैसे क, म, य। ठीक है। हर भाषा को लिखने का जो तरीका होता है, उसके जो अक्षरों की बनावट होती है वो अलग-अलग प्रकार की होती है। जैसे हमारी हिंदी की भाषा के जो वर्णों की बनावट है वो अलग प्रकार की होती है और हमारी अंग्रेजी भाषा के जो वर्णों की बनावट है वो अलग प्रकार की होती है। वर्णों का व्यवस्थित क्रम या समूह वर्णमाला कहलाता है। जो अक्षरों का जो व्यवस्थित क्रम होता है उसे समूह वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला नाम से ही पता चलता है, जैसे माला को एक धागे में मोतियों को पिरोकर माला तैयार की जाती है, परंतु उसका कोई निश्चित क्रम नहीं होता है। हमारी हिंदी की वर्णमाला का एक निश्चित क्रम होता है। इसमें स्वर और व्यंजनों की संख्या भी निर्धारित होती है। वर्णों के प्रकार, वर्णों दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। हिंदी की वर्णमाला में ग्यारह स्वर तथा तैंतीस व्यंजन हैं। स्वर जो होते हैं वो अपने आप में स्वतंत्र होते हैं। स्वरों का उच्चारण करते समय व्यंजनों का आश्रय नहीं लिया जाता है और व्यंजनों का उच्चारण करते समय स्वरों का आश्रय लिया जाता है। धन्यवाद।